हेलो नमस्कार दोस्तो मेरा नाम रहतास नमी और आप सभी का स्वागत हमारी यूटुब चैनल नमीजी नेट पर दोस्तो सबसे पहले आप सभी को टीचर स्डे की हार्दिक सुब काम नाएं दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं रिजिनिंग के अंदर कोडिंग डिकोडिंग के कोशन के वारे में कि उसमें से आज तक किस तरह के कोशन रिपीट हुए है और आगे किस तरह के कोशन आने के संभावना है और इस वीडियो में आपको बिल्कुल डिट्टो कोपी कोशन दिखाऊंगा कि वो पहले किस तरह से repeat हुए थे और उन कोशन को देख के आप हैरान रहे जाएंगे तो दोस्तों इस वीडियो का पूरा देखना और ध्यान से देखना और दोस्तों यहां पर अगर बात करते हैं एप की तो एप में कुछ दोस्तों को प्रोब्लम आ रही है कि वो एप ओपन तो हो जाते लेकिन उस कि उन सभी को डिलेट कर दीजिए क्योंकि फोन के अंदर मेमोरी होना बहुत जरूरी है रैम होना बहुत जरूरी है उन सभी को आप डिलेट कीजिए और जो निमीजी नैट की एप है उसे भी आप एक बर अनिंस्टॉल कर दीजिए यह सब करने के बाद आप दोबारा से उ कोशिस करेंगे और दोस्तों अगर आपको नोट्स लेने हैं तो आप हमारी वेबसाइट निमीजी.net से भी डायरेक्ट ले सकते हैं तो चलिए दोस्तों अब हम बात करते हैं कोडिंग डिकोडिंग से रीपीट होने वाले कोशन के वारे में और उनकी प्रैक्टिस करते हैं द देखें दोस्तों ये हमारा जुलाई 2018 का कोशन पेपर है और इसके अंदर कोशन नमबर देखें 22 इसके अंदर देखें दोस्तों ये जो सीरीज ओपर दी हुई है इसे आप एक और बिल्कुल अच्छे से देखिए ध्यान में देखिए देखिए मैं बता रहा हूं आपको इसके अंदर ए बी डी डी जी के एच एम एस एम टी बी और एस बी अल ठीक है दोस्तों यहाँ पे आपने देखें ली और अब हम देखतें कि ये पहले कहां पे रिपीट हुई है अब ये देखिए दोस्तों ये है हमारा नमबर 2017 का कोशन पेपर इसमें ही यही कोशन नमब सब्सक्राइब कोशन इसमें देखी ABD, DGK, M, H, M,S, MTB दोस्तों यहाँ से आप देख सकते कि बिल्कुल सेम कोशन आपको एक वार फिर से मैं ये दिखा देता हूँ ये देखिए दोस्तों इसके अंदर ये रहा बिल्कुल सेम कोशन है ABD, DGK, H, M,S, MTB और इसमें जो है extra दोस्तो SBL दिया हुआ है और इसके अंदर क्या था इसके अंदर SBL नहीं दिया हुआ था अगली सीरीज इन्हों ने पूछी हुई थी तो अगली सीरीज क्या है दोस्तो SBL है तो यहां से आप देख सकते हैं दोस्तो यह कोशन बिल्कुल डिटो कोपी बिल्कुल डिटो कोपी आप देख सकते हैं यहां पर रिपीट हुआ है यह देखिए दोस्तो इसमें नवंबर 2017 के अंदर यहां पर MTV तक दिया था लेकिन जुलाई 2018 में इन्हों ने एक कोर्स सीरीज आगे दे दी और इस सीरीज से अगली सीरीज इन्हों ने पूछ ली तो यहां से आप देख सकते हैं दोस्तों कि किस तरह से बिल्कुल डिटो कोपी कोशन रिपीट हो रहे हैं बार बार और दोस्तों हमने इसके अलावा भी काफी तरह की वीडियो बना रखिय कि हमारे लिए ओल्ड पेपर करना कितना ज़्यादा इंपोर्टेंट है और दोस्तों मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि अगर आप ओल्ड पेपर करते हो पेपर फर्स्ट और पेपर सेकिंड और उन्हें एनलाइज करते हो देखते हो कि किस तरह के कोशन रिपीट हो र 2018 का इसके अंदर 18 कोशन ऐसे थे जो बिल्कुल डिक्टो कोपी पीछे से रिपीट होए थे जिस तरह से ये कोशन है ऐसे ही repeat हुए थे जिनको देखते ही हमें answer देना था तो दोस्तो इस तरह से आप बिल्कुल असानी से net clear कर सकते हैं और दोस्तो एक बात और मैं आपको बता दू कि हमने paper फर्स्ट चे रिलेटीड separate topic wise 2012 से लेके 2018 तक PDF बना रखी है जैसे कि आज तक teaching से जो question आए है वो अलग करके research से जो आए है वो अलग है और communication से जो आए है वो अलग है और PDF को आप देख के ये अंदाजा लगा सकते हैं कि आज तक किस तरह के question रिपीट हुए और कौन से topic बारबार रिपीट हो रहे हैं और उस PDF को करके दोस्तों आप बिलकुल असाने से net clear कर सकते हैं December 2018 का तो दोस्तों अगर आपको वो PDF लेनी है तो वो PDF आप ले सकते हैं उसका link मैंने video description box में दिया हुआ है और दोस्तों उस PDF की कुछ समाने cost हो सकती है तो आईए दोस्तों अब हम कुछ questions की practice करके देख लेते हैं दोस्तों अगर आप बार बार इन question को करते हो तो ये हमारे लिए बिलकुल असान हो जाते हैं चलिए देखते हैं ये देखें दोस्तों ये हमारा जुलाई 2018 में question आया था तो इसमें देखते हैं कि किस तरह से करेंगे दोस्तों इसमें इस तरह से series दी हुई होते हैं और हमें देखना कि अगली series क्या आएगी दोस्तों इसके लिए आप क्या कीजिए सबसे पहले जो digit दी हुई है यहां पर इस तरह से आप लिखे लिजें सभी की सभी और आप क्या करिए दोस्तों जो last के दो अकशर है जैसे बी और डी इसने दिया हुआ है इनकी नंबर लिखिए है और अपना पहले से start मत किजए first से start मत किजए क्योंकि first से जो examiner है वो हमें confuse करने की कोशिस करेगा ठीक है तो हम लाश्ट के जो दो digit है उन से शुरुवात करते हैं अब देखे सभी की जो बीच की और लाश्ट की जो digit है उनके अक्से वो अंखम लिख लेंगे इसमें देखे दोस्तों जैसे कि यहां यह उन्पर देख सकते भी दो पर आता है कल मैंने आपको सिखाया था कि किस तरह से है यह जी अपना 7 पर आता है फिर M 13 पर आता है और बी फिर टू पर आता है ठीक है इस तरह से हमने बीच की लिख लिए उसके बाद में लास्ट का जो अक्सर है उसकी लिख लेंगे हम जैसे कि D हमारा 4 पे आता है के हमारा 11 पे आता है S हमारा 19 पे आता है B फिर हमारा 2 पे आता है और L हमारा फिर 12 पे आता है अब देखे दोस्तों अब हमें क्या करना है अब यह देखिए जो बीच के दोनों के दोनों अक्सर है इनके अंदर देखिए difference कितने का है यहाँ पर आप देख सकते हैं इनका difference पांच का है फिर आगे देखते हैं इन दोनों में कितने का difference है आगे इसमें 6 का है फिर आगे देखते हैं आगे इसमें 7 का है और फिर इन दोनों में 8 का डिफरेंस है इस तरह से हमें इन दोनों में डिफरेंस देखना है कि बीच बीच के जो अक्सर है उनमें कितना डिफरेंस है यहां से हमें पता चल रहा है यानि कि 5 का 6 का 7 का 8 का और आगे जो अक्सर D और K के अंदर देखते है D हमारा 4 पे होता है K हमारा 11 पे इस तरह से हमने लिख लिया यह तो इन दोनों में देखते है तो 7 का डिफिरेंस है और फिर K और S के अंदर देखते है 8 का है फिर S और B के अंदर 9 का है और फिर B और L के अंदर दोस्तो 10 का अंतर है इस तरह से हम देख सकते हैं तो अगला जो अंतर आएगा वो कितने काएगा ग्यारा का अंतर आएगा तो दोस्तों हमें क्या करना है कि यहां पे जो B है इसमें प्लस 9 करेंगे B और यानि की B में 9 जोड़ेंगे भी अपना 2 पे होता है और 9 जोड़ेंगे तो 11 हो जाए 11 यानि की के यानि की हमारा बीच का जो अक्सर होगा वो क्या होगा दोस्तों बीच का हो जाएगा अपना के और लास्ट का क्या होगा लास्ट का देखते हैं यह देखें लास्ट का यहाँ पे L 12 पे है और डिफेरेंस अगे कितने का होना चाहिए 11 का होना चाहिए यहां से आप देख सकते है साथ आठ हमारा हो जाएगा और चूंटी थरी पर हमारा कूंशा ऐता है तो हमारा तर्डलू स Ng K गते हैं तो इस तो s सकते हैं इस को तो आगे को को सिछन थे दोस्तों यह यह वी हमारा जुलाई के अंदर आ इसे हम किस तरह से करेंगे इस में देखिये दोस्तों कोड़ दे देते हैंश कोड़ को इस से यनी कि इसाजTh किस तरह से हैं तोकुलकता को हम किस तरह से लिक्ते है डीजट इन दोने को हम इस तरह से लिक्च लेंगे उनकी हम नंबरिंगatta को इस तरह हो जाता है यह देखिए इन सभी की हमने यहां पर देखिए हमने इन सभी के numbering दे दी है और numbering के बारे में मैंने कल वीडियो डाली थी वहां से आप असाने से देख सकते कि किस तरह से हमें number याद रखने हैं और आगे फिर आगे हमें जो डिजिट बनानी है आगे तो वह कैसे बनेगी दोस्तों उसके अंदर वी क्या होना चाहिए एक दो तीन च्यार पांच छे साथ आठ का डिफिरेंस होना चाहिए यानि कि कोल कता के अंदर हम क्या करेंगे के के अंदर हम एक एड करेंगे तो क्या होगा के कितने पर होता है अपना ग्यारा पर होता है और एक एड करेंगे तो कितना हो जाएगा बारा हो जाएगा और बारा नंबर पर अपना क्या आता है एल आता है और एल से दोस्तों हमारे कौन कौन से अप् ठीक है ये जो लाश्ट के A.T. है इन तीनों को ले लीजिए और निकाल के देखिए और देखिए लाश्ट में तीन किस के अंदर मैच कर रहे हैं तो इस तरह से आप दोस्तो असानी से और जल्द से जल्द कोशन निकाल सकते हैं हमें सभी के सभी डीजेट निकालने की जरूरत नहीं है हम कोई वी चार या पांच निकाल के question find out कर शकते हैं तो आगे देखते हैं दोस्तों आगे कौन सा question है और आगे देखें दोस्तों ज़्यादातर जो question होते हैं असान ही होते हैं लेकिन कई वार difficult question भी आ जाते हैं लेकिन दोस्तों अगर हम practice करते हैं बार बार तो हमारे लिए बिलकुल असान हो जाता है अब इसमें देखें दोस्तों हमारे पास equivalent दिया है और इसका जो code दिया है और आगे हमें elephant का बताना है तो देखिए इसके अदर हम क्या करेंगे सबसे पहले जो covalent है सबसे पहले अपना जो covalent है और यह जो code यह दोनों हम यहाँ पर लिख लेंगे इस तरह से लिख लेंगे और उसके बाद में वही दोस्तों करेंगे कि हम इसमें numbering देंगे सब्सक्राइब तो इस तरह से आपको दोस्तो थोड़ा उसके अंदर देखना है एनलाइज करना है कि कहां पे क्या मैच हो रहा है क्या हमारी सैटिंग बन रही है उस हिसाब से हमें कोशन को करना है तो दोस्तो आपको यहां पे थोड़ा सा मुश्किल लग रहा होगा लेकिन जब आप प्रैक इसकर करके देखना आपके लिए बिल्कूल हशान हो जाएंगे यह देखिए दोस्तों इनकी जो पोजिशन है वो इन्होंने चेंज कर दी है थोड़ीसी तो यह हमें देखना है कि कौनछी पोजिशन पोर कौन सा अकसर आ रहा है तो इस तरह से हमें यह करना है और आगे देखते हैं दोस्तों आगे किस तरह के question आसकते हैं अब ये देखे दोस्तों ये हमारा अगला question है कि ہुष्पिटल को इस तरह से लिखते हैं तो biological को किस तरह से लिखेंगे तो इसके अंदर दोस्तो कुछ भी पलस या माइनस नहीं हो रहा बस इसके अंदर क्या है कि जो इसके अंदर क्या हो रहा है दोस्तो जो अक्सर की जो position है वो change कर रहे हैं यहां पर देख सकते हैं कि S कहांपे आ रहा है H कहां पे आ रहा है O कहां पे लिख रहे है ये I कहां पे लिख रहे है T कहां पे लिख रहे है तो ये सारी के सारी position आप यहां से देख सकते हैं कि दोस्तों वही बात अब को बार बार कह रहा हूं कि आप कोशिश करके देखेए ट्राइ करके देखे जब बार बार आप question करोगे तो आपके दिमाक में बैठ जाएगा कि कौन सा question हमें किस थरे से करना है प्रैक्टिस करने के लिए दोस्तों आप हमारी ये पीडिएफ ले सकते बिल्कुल फरी इसके इंदर सभी कोश्चन दिये हुए कोडिंग डिकोडिंग से रिलेटिड और ये सभी कोश्चन दोस्तों पीछे रिपीट हो चुके हैं वो कोश्चन है तो इस पीडिएफ को आप ले लेना इसका लिंक में वीडियो डिस्क्रेप्शन बॉक्स में दिया हुआ है वहां से आप ये बिल्कुल फरी में ले सकते हैं और आप कोशिस करके देखिए निकाल के देखिए इन सभी कोश्चन को और साथ के साथ इनके आंसर भी दिये हुए हैं और दोस्तों एगार फिर से आप सभी को टीचर से देखी हार्दिक सुबकाम नाए और दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छे लगी तो इसे लाइक कीजिए शेर कीजिए और कमेंट कीजिए दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे और घंटी का वटन जरूर दबाएए ताकि आप हमारी आने वाली वीडियो को साने से देखिए थैंक्यू दोस्तों